प्यारे विचार्थियों, आप सबको शुभेच्छा, happy thoughts. प्यारे विचार्थियों शब्द सुनकर क्या अर्थ बनता है? विद्यार्थियों तो सुना है, जो ज्ञान प्राप्त करने आए हैं, जानकारी लेने आए हैं, विद्यार्थी होते हैं। विचार्थी जो विचारों का अर्थ सिद्ध करने आए हैं। दिन भर हमारे अंदर विचार चलते रहते हैं, मगर उनका अर्थ क्या है, उनका लक्ष्य क्या है, वे क्यों आ रहे थे, शरीर को कहाँ ले जाने के लिए, कौन से काम करवाने के लिए, और अंततः क्या लक्ष्य सिद्ध करने के लिए। क्या यही सब जो हमारे जीवन में होता आया है या कुछ और? हर एक अपने अंदर के विचारों का विश्लेषण करेगा तो उसे पता चलेगा कि जो विचार आए हैं उन्होंने शरीर को चलाया है, मगर ये विचार मशीन को बनाए रखने के लिए थे। जैसे कोई मशीन होती है, उसमें अगर आप कोई काम न दो तो आप जानते हैं कुछ समय के बाद क्या होता है, कुछ सालों के बाद वो मशीन जब चलाने लगते हो चलती नहीं है, जंग लग जाती है। तो विचारों की मशीन अगर उसमें विचार नहीं दिए गए तो जंग लग जाएगी, और जब समय आएगा इस्तेमाल करने का तब वो काम ही नहीं करेगी। यानी असली ज्ञान मिलने से पहले तक आपने जो भी विचार किए वे सिर्फ मशीन को चलाने के लिए थे, वो उद्देश्य नहीं था।
मशीन को स्वस्थ रखने के लिए जब आत्म साक्षात्कार होता है, self realization होती है, स्वबोध होता है, तब पहली बार इंसान को पता चलता है कि इस यंत्र से कौन से विचार करने थे। चलो अच्छा है, इतने साल वो चलते तो रही है, अब मेरा काम तुरंत शुरू होगा। वरना आत्म साक्षात्कार के बाद लोगों को सालों साल मशीन पर काम करना पड़ता, तब वो सोचने के लायक बनती, क्योंकि बंद पड़ चुकी होती। तो कितनी खूबसूरत व्यवस्था है। आश्चर्य करोगे तो एक एक बात पर आश्चर्य होगा, आश्चर्य की आँख मिलेगी तो एक एक विचार पर आश्चर्य होगा कि कैसे शरीर में विचार आता है, अज्ञान है तो कैसे विचार, और ज्ञान उठा तो कैसे विचार। इसलिए जिससे भी बात होती है तो क्या बात होती है, कौन से विचार उठ रहे हैं। विचार लक्षण है जो बता रहे हैं मौन की अवस्था क्या है। जैसे शरीर पर तापमान ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, 100 डिग्री से ऊपर गया है, तो आपको ये पता चलता है ये लक्षण है किस बात के कि शरीर अंदर बीमारी से लड़ रहा है। ये तो फीडबैक है। कितनी सुंदर व्यवस्था है। आपको आश्चर्य करना चाहिए, मगर इंसान आश्चर्य नहीं करता, तनाव में आ जाता है। कितनी सुंदर व्यवस्था, यानी शरीर अच्छा काम कर रहा है, शरीर अपना काम बखूबी कर रहा है। आनंद दे सकता था विचार, मगर दुख दे जाता है, क्योंकि उस विचार के पीछे की समझ लुप्त है। आपको फिर नई समझ दी जाती है, आप फिर वैसे देखने लगते हो। फिर विचार जो पहले परेशान करता था, आप देखोगे वो परेशान नहीं कर पाया, बल्कि आपके चेहरे पर स्माइल आ गई। अच्छा, ऐसा विचार आया। जहां जहां बेहोश होते थोड़ा भी, तो वहां कुछ अलग विचार आ जाते हैं। तो उन्होंने आपको बताया, लक्षण बताया कि तुम बेहोश हुए हो, तुमको झपकी आई है, ऊँग रहे हो, आंखें मूंद रहे हो।
आपकी सच्चाई तुरंत आपके सामने पेश की गई। कितनी खूबसूरती है। कुदरत तुरंत संकेत देकर आपसे अगला कार्य करवाना चाहती है। और इतनी सुंदर व्यवस्था है जो सदियों के साथ लोग भूलते चले जाते हैं, भूलते चले जाते हैं। फिर से कोई याद दिला है कि यह सुंदर व्यवस्था आप देखो, स्वयं देखो। विचार से खाली ये विचार उठा इतनी खबर नहीं मिलती, जो मौन अवस्था है उसकी खबर मिलती है कि वो आज किस मुकाम पर आ चुकी है, वहाँ जागृति की कौन सी लेवल आ चुकी है। नफरत के विचार उठ रहे हैं तो वो तो बता रहे कि लेवल बहुत कम है, बहुत नीचे। जैसे ऊपर उठते जाओगे तो स्वबोध के साथ जो विचार उठते हैं वे उठने लगेंगे। विचार ऐसे ही नहीं आ जाएँगे जैसे पहले आते थे। अब विचार अभिव्यक्ति के, ईश्वर के गुणों के, ईश्वर कौन सा गुण इस शरीर के साथ प्रकट करना चाहता है, क्या वो हो रहा है कि नहीं। और मौके तो सुबह से लेकर रात तक भरपूर मिल रहे। इंसान को आँख नहीं थी तो वो मौका खो रहा था। अब इस मौके को फिर से याद करना है। तो आज जो मौका है उसका हम फायदा लें कि हम ईश्वर के उस गुण को उभार रहे हैं, उस चाहत को उभार रहे हैं जो चाहत है स्वयं को जानने की। और स्वयं को जानने के लिए जहां भी कुछ हो रहा है तो इच्छा जगती है श्रवण की, कि हम जाएं श्रवण करें, क्योंकि ऐसा कुछ बताया जा रहा है जो बाकी जगहों पर नहीं बताया जा रहा। ईश्वर के द्वारा बनाई गई पृथ्वी पर वही चर्चा नहीं हो रही है जो पृथ्वी बनाने से पहले ईश्वर की अवस्था थी। ओरिजिनल अवस्था की चर्चा नहीं हो रही। कैसे ये पूरा ड्रामा क्रिएट हुआ, कैसे लीला शुरू हुई, तो जहां भी मौका होगा वहां आसानी से जाएगा, एफर्ट्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। खबर मिली कि खुशी उठी, क्योंकि चाहत self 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 के बारे में सुनना चाहता, उसकी सराहना करना चाहता, उसके लिए आश्चर्य करना चाहता, उसकी अभिव्यक्ति चाहता, उसकी सेवा कैसे हो। तो जहां भी मौका है वो पहुंच जाता। तो विचारों को और खुलकर समझें कि कैसे हमें विचार नियम का लाभ लेना है। विचार नियम तीसरा आयाम है। चार आयाम, जिसमें पहला आयाम आसनायाम है, आसन का आयाम है, दूसरा प्राण का आयाम है, प्राणायाम, तीसरा विचार का आयाम है, विचार आयाम, चौथा मौन का आयाम है, मौनायाम। फिर इन चारों के पार आप जाते हो मगर सिलेबस कंप्लीट करके। विचार आयाम पुल है जो शरीर और मौन को जोड़ता है। मनोशरीर यंत्र जिसमें मन भी है, इसको मौन की अभिव्यक्ति के लिए जोड़ता है। और यही आयाम अगर कमजोर है तो ये दो बातें कभी मिलती नहीं। इंसान कभी मौन को समझ नहीं पाता, मौन सजा ही बनी रहती है। चुप बिठाया बच्चों को, चुप बिठाया तो कैसे लगता है? चंचल है शरीर, मन, तो मौन को कभी समझ ही नहीं पाते। तो विचार आयाम, विचार नियम समझकर अपने जीवन में शुरू करें। विचार नियम क्या कहता है? विचार नियम कहता है कि विश्व में कोई भी चीज निर्माण होने से पहले वो विचारों में क्रिएट होती है। कोई भी बात जो आज आप देख रहे हो, पहले विचारों में निर्मित हुई थी, आज हकीकत का रूप लेकर आपके सामने है। विचार नियम है ये। विचार नियम में क्या बातें?